नमस्कार दोस्तों, आप सभी का हमारे चैनल पर स्वागत है। दोस्तों, आज हम आपको एक ऐसी barfi बनाकर दिखाएंगे जिसमें ना तो आपको दूध की ज़रूरत पड़ेगी, ना ही मिल्क पाउडर की ज़रूरत पड़ेगी, ना ही नारियल के बुरादे की ज़रूरत पड़ेगी और सफ़ेद सफ़ेद हम आपको barfi बनाकर दिखाएंगे। और दोस्तों, जैसे कि रक्षाबंधन आने वाली है, जन्माष्टमी भी आएगी, तो आप इन सब बर्फियों को ट्राई कर सकते हैं। आज मैं आपको बनाना बताऊंगी दोस्तों ऐसी barfi जो आपको बहुत ही पसंद आने वाली है और सबको बहुत ही टेस्टी लगेगी। बिल्कुल कम खर्चे पर आप घर पर ही barfi बना सकते हैं। तो चलिए बनाते हैं आज की barfi. दोस्तों, आज की barfi बनाने के लिए मुझे यहाँ चाहिए 120 ml इस तरह से घी। घी आप देसी ले लें तो बढ़िया है। तो इस तरीके से मैंने 120 ml घी लिया है, वो आपने कढ़ाई में या पैन में डाल देना है इस तरीके से। और जैसे ही ये गर्म हो जाए तो आपने गैस तो सिम कर देनी है और इसमें डालना है एक कप यानी 160 ml मैं ले रही हूँ यहाँ पर मैदा। आप इसी मेजरमेंट से बनाइए या फिर आप कम ज़्यादा भी कर सकते हैं, उसी हिसाब से आप घी और मैदा ले लीजिए। तो इस तरीके से मैंने डाल लिया है इसमें मैदा। मैदे को आप भून लें, रोस्ट करना है आपने मैदा घी में। दोस्तों, यदि आप घी इससे कम लेना चाहें तो कम भी ले सकते हैं, यानी थोड़ा थोड़ा डाल लें और यदि आपको ज़्यादा ज़रूरत लगे तो थोड़ा थोड़ा डालते रहें। तो इस तरीके से मैंने घी लिया है और मैंने बिल्कुल सिम गैस पर इसे पकाया है। लगभग पाँच से सात मिनट आपको लग जाएंगे इसको रोस्ट करने में। इसको अच्छे से भूनना है ताकि इसका कच्चापन दूर हो जाए। बस हमने इसका कच्चापन ही दूर करना है। हाँ, कलर में थोड़ा बहुत चेंज आएगा, जरा सा हल्का सा। यदि दोस्तों आप इसको हाई फ्लेम पे भूनेंगे, रोस्ट करेंगे हाई फ्लेम पर, तो आपका कलर चेंज हो सकता है, तो वो कलर इतना अच्छा नहीं लगेगा। और मैं आज आपको बिल्कुल वाइट सी barfi बनाना बताऊंगी और वो तभी बनेगी जब आप इसको सिम गैस पर भूनेंगे, यानी रोस्ट करेंगे। सिम गैस पर आप इसको चलाते रहें, बस छोड़ना नहीं है बिल्कुल भी बीच में। अगर आप छोड़ देंगे ना तो नीचे से ये लगेगा और नीचे लगकर फिर इसका कलर ही चेंज हो जाएगा। तो इस बात का आपने विशेष ध्यान रखना है, बिल्कुल भी छोड़ना नहीं है। अब दोस्तों आपको पता कैसे चलेगा कि ये कब हमारा रोस्ट हो चुका है, चलिए वो भी मैं आपको बता देती हूँ। देखिए, जैसे कि ये हमारा पाँच से सात मिनट हो गए हैं इसको रोस्ट करते हुए, थोड़ा फूला फूला सा लगेगा ये। और आपने क्या करना है, हथेली पर या उंगलियों में थोड़ा सा पानी लेना है और पानी लेकर इस पर छींटे मार के देखने हैं। देखिए जैसा कि मैं दिखा रही हूँ आपको, अब थोड़ा सा ये हल्का सा हो गया है, थोड़ा गाढ़ा सा। देखिए मैं आपको दिखा रही हूँ, आपने हाथ में थोड़ा सा पानी लेना है और इसमें छींटे मार देने हैं। छींटे मारकर अगर इसमें आवाज़ आए चढ़ चढ़ की, तो आप समझे कि आपका ये जो मैदा है वो अच्छे से रोस्ट हो चुका है, भुन चुका है। बस यही इसकी पहचान है। और वैसे भी आपको थोड़ी सी स्मेल आने लगेगी इसके भूनने की। जैसे जब हम हलवा बनाते हैं सूजी का, तो सूजी से स्मेल आने लगती है, उसी तरह से आपको स्मेल आने लगेगी। तो ये तो भुन चुका है। अब आपने गैस तो कर देनी है बंद और इसको थोड़ा सा चलाते रहें क्योंकि इसको नीचे से हीट मिल रही है अभी, नहीं तो इसका कलर चेंज हो सकता है। आपने इसको थोड़ा सा हिलाते रहना है। अब दोस्तों हमने करना है अगला स्टेप। अगले स्टेप के लिए हमें कढ़ाई रखनी है दूसरी साइड। देखिए मैं दूसरे चूल्हे पर इसको ट्रांसफ़र कर देती हूँ और यहाँ लेती हूँ मैं एक पैन या कढ़ाई ले लें आप दोबारा से और इसमें मैं डालूँगी चीनी। चीनी दोस्तों जैसे कि मैंने एक कप लिया है मैदा और इतना ही आपने चीनी लेनी है, बस यही इसका मेजरमेंट है। और जितनी आपने चीनी ली है उससे आधा आपने पानी लेना है और इसको पकाना है, यानी हमने इसकी चाशनी सी बनानी है। इसको पहले मेल्ट कर लें अच्छे से चीनी को। एक उबाल आने के बाद बस हमने इतना ही करना था, थोड़ा सा और करेंगे, अभी मैं आपको बताती हूँ। जैसे कि ये पिघल चुकी है, बिल्कुल मेल्ट हो चुकी है, थोड़ा उबाल भी आ गया है इसमें। अब आपने इसको थोड़ा सा यानी दो मिनट तक और पकाना है ताकि इसकी एक तार की चाशनी सी बन जाए। ज़्यादा हमने तार नहीं निकालना है इसमें, बस हल्का सा। देखिए जैसा कि मैं दिखा रही हूँ आपको, थोड़ा सा तार बन रहा है। बस इसी स्टेज पर आपने गैस बंद कर देनी है। बीच बीच में आप एक दो बार देखते रहे कि आपकी जो चाशनी में तार बन गई है या नहीं, क्योंकि यदि आप सीधा लास्ट में ही देखेंगे कहीं ये ज़्यादा गाढ़ी ना हो जाए, तो ज़्यादा गाढ़ी तो हमने नहीं करनी है। तो एक तार की चाशनी बनानी है आपने। तो इस तरीके से मेरी चाशनी तो बन गई है। अब आपने क्या करना है, जो ये चाशनी बनी है और उस मैदे वाले घोल में इसको डाल लेना है इस तरीके से। या तो वो मैदा इसमें ट्रांसफ़र कर सकते थे या फिर ये चाश उसमें डाल लें, आपकी इच्छा है जिस बर्तन में भी आप डालना चाहते हैं। तो मैंने ये मैदे वाले घोल में इसको डाल लिया है और इसको मिक्स करना है। मिक्स तब तक करते रहना है जब तक ये अच्छे से मिक्स ना हो जाए। और अब आपने गैस नहीं चलानी है, बंद गैस में ही आपने इसको मिक्स करना है। तो ये देखिए दोस्तों मेरा मिक्स हो चुका है। अब मैं अब मैं इसको रेस्ट के लिए छोड़ देती हूँ पाँच मिनट के लिए। ये तो मिक्स हो चुका है, बस दोबारा आपने गैस नहीं चलानी है। ये देखिए दोस्तों मेरा पाँच मिनट के बाद मेरा थोड़ा सा गाढ़ा हो गया है, लेकिन दोस्तों बीच में आपने इसको चलाते रहना है। जैसे दो मिनट छोड़ दे, दो मिनट फिर घुमा ले इसको, दो मिनट छोड़ दे, दो मिनट फिर चला ले इसको, ऐसे आपने पाँच सात मिनट इसके निकाल देने हैं। और देखिए दोस्तों ये गाढ़ा सा पेस्ट मेरा रेडी हो गया है। अब आपने एक ट्रे लेनी है या थाली प्लेट जो भी लेंगे वो ले लें और उसमें आपने घी से ग्रीस करना है। ग्रीस करने के बाद आपने ये सारा जो हमने बनाया है अभी barfi का डो वो इसमें डाल लेना है प्लेट में। ये थोड़ी ही देर में सेट हो जाएगी। अब इस पे या तो चांदी का वर्क लगा सकते हैं इस तरीके से, या फिर आप इसको स्किप भी कर सकते हैं अगर आपके पास नहीं है। तो मैं ले रही हूँ यहाँ पर बादाम। बादाम मैंने पहले ही घिस कर रख लिए थे, तो मैंने डाले हैं इसमें बादाम इस तरीके से, और थोड़ा सा मैं डाल लेती हूँ पिस्ता भी, क्योंकि इन दोनों चीज़ों से बड़ी ही टेस्टी barfi लगती है और देखने में बहुत सुंदर लगती है। और इसको थोड़ा सा ऐसे दबा लेते हैं ताकि ये अच्छे से चिपक जाए, सेट हो जाए। अब आपने इसको आधा घंटा या एक घंटा रख देना है नॉर्मल टेम्परेचर पर। रूम में आप ऐसे ही इसको रख दें, फ्रिज में रखने की भी आपको ज़रूरत नहीं है, ये बाहर ही सेट हो जाएगी। कम से कम आप आधा घंटा तो ज़रूर रखें इसको। तो ये देखिए दोस्तों, एक घंटे के बाद मैं इसको दिखा रही हूँ आपको, ये मेरे पीसीज अच्छे से निकल रहे हैं। अपने इच्छा के अनुसार इनके पीसीज कट कर ले, जैसे आपने काटने हैं, स्क्वायर में काटने हैं या काजू कतली की तरह काटने हैं या फिर इस तरह से रेक्टेंगल शेप में काटने हैं, जिस भी शेप आपने काटने हैं तो वो काट लीजिए पीसीज और इसको सर्व कर लें। दोस्तों ये इतनी टेस्टी barfi लगेगी कि आप बार बार इसको बनाकर खाएंगे। ना ज़्यादा खर्चा है इसमें बनाने में और ना ही ज़्यादा झंझट, बस थोड़ी ही देर में आपकी जो barfi है वो रेडी हो जाएगी। और दोस्तों त्योहारों का सीजन है तो त्यौहार पर आप इस barfi को ज़रूर बनाएं। तो दोस्तों आपको हमारी ये रेसिपी कैसी लगी, अच्छी लगी तो प्लीज़ हमारी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद दोस्तों।